नमस्क्क दोस्तों आज की इस वीडियो में बताइंगे कि मंत्रा थंब स्केनर का RD सर्विस कैसे किया जाता है यानि कि उसका commaन के से किया जाता आजी सर्विस में दो तरह से हो जाता है एक एक का सौटर ऑफ इंस्टाıl किया जाता है लेकिन जब भी भी first time खरीते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि कोई मनतरा अगर खरीते हैं तो एक साल के लिए RDI service पहले से ही उसमें include की गई होती है या फीर वो कोई 2 साल के लिए होती है कोई 5 साल के लिए होती है तो इस तरह से मनतरा RDI servicealyst उसमें पहले से जब खरिते हैं तो उसमें इंक्लूड होता है, जब वो खतम होता है, तो हमें रिचार्ज करने की जरुवत पड़ती है, और यहां पर जब भी-भी मंतरा को सब्सक्राइब करेंगे, तो सिर्फ वन येर का ही रिचार्ज यहां पर कर पाएंगे, क्योंकि इसक कि서 स्केनर है इसका हम रिछार्ज करेंगे रिचार्ज करने के लिए पहले आपको दिखा देते हैं कि रिचार्ज कब की आता है और इसका मैसेज क्या आता है तो पहले इसे हम अपने लचाप में plug-in करेंगे plugin करते ही आपके display पे इस तरह का एक message आएगा corner पे आएगा device attached please wait अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख रहा है error 1001 your artist subscription is expired please contact service को और कुछ number दिया हुआ है उसके आगे लिखा हुआ है press 1 for support उसके नीचे site दी गई है site पे जाकर आप डाइरेक्ट वहाँ से recharge कर सकते हैं या फिर वह site अगर नहीं type कर पा रहे हैं तो Google में type करेंगे mantra RD service उसके बाद आगे recharge लिख देंगे तो वह direct site आपके सामने आ जाएगी जो पहला link है आप देख सकते हैं serviko.mantratakeapp.com इस link पर क्लिक करेंगे इस link पर क्लिक करने के बाद यहां पर नीचे देख सकते हैं दो option दिया हुआ है payment option का इसमें एक है RD service और दूसरा है RMA तो हम select करेंगे RD service को RD service select करने के बाद यहां पर form आ जाएगा form को fill up करना होगा और यहां पर पहले क्या करना होगा कि पहले तो हमें serial number को यहां पे add करना होगा एड करने केबाद हि हम कोई बाकि details भरेंगे तो पहले हम अपने मंत्रा डिवाइस का सीरियल नंबर एड करते हैं एड पर क्लिक करने के बाद यहां पर एड सीरियल नंबर का बॉक्स आ जाएगा यहां पर दिया हुआ है कि कहां पर सीरियल नंबर मिलेगा आपको यहां पर दिखा दें यह जो पीछे है यह मंत्रा है यहां पर जो लास्ट में सेवे करदेंगे aqui करने के बाद उपर दिया हुआ है यहां पे कुछ रहर आड जो बने के लिए तो यहां पर अपना झाइब करेंगे उसके बाद मोबाइल टाइब करेंगे और अपना mail type करेंगे यदि आपके पास अगर कोई form है या company का नाम है तो company का नाम type कर सकते हैं अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं उसके बाद company का gst है तो gst. type करेंगे अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं अप्लिकेंट नेम में अपना नाम डाइप कर देंगे उसके बाद नीचे दो आप्सन दिया गया है फार वन इयर आडी सब्सक्रिप्सन उसके आगे पैसा लिखा हुआ है कितना रुपया लगेगा वन इयर के लिए 100 रुपया लगेगा प्लस उसमें 18% GST भी एड होगी उसके बाद नीचे दूसरा आप्सन है कि फार वन इयर आडी सब्सक्रिप्सन प्लस वारेंटी यानि कि अगर वारेंटी भी एक्स्टेंड कराना चाते हैं तो उसके लिए 200 रुपया और अलग से पेमेंट करना पड़ेगा प्लस GST के साथ तो हमें क्या करना है कि सिर्फ वन इयर के लिए इसका सब्सक्रिप्सन लेना है यानि कि आडी सर्विस का लेना है तो उसके लिए हम पहला उप्सन को सेलेट करेंगे सेलेट करने के बाद नीचे आएंगे नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो एमाउंट हमने से सेलेक्ट किया है यानि कि जो वन इयर सब्सक्रिप्सन के लिए सेलेक्ट किया है वो यहाँ पे 100 रुपया सो कर रहा है प्लस 18% GST, टोटल 118 रुपय हो गया है, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, country दिया हुआ है, country अल्रेडी सेलेक्टेड है, उसके बाद यहाँ पे अपना state सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद जिस city में रहते हैं, वो city का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के यहाँ पे postal address में अपना address भर देंगे, कि कहाँ पे आपका posting address है, उसके बाद pay for किसलिए यह payment कर रहे हैं, और remark में कुछ लिख देंगे, हम क्यों इसे recharge कर रहे हैं, उसके बाद नीचे दिया हुआ है, पीन कोड, अपना पीन कोड टाइप करेंगे, उसके बाद pay now पे click तो यहाँ पे term and condition हो आएगा, यहाँ पे accept करेंगे, accept करने के बाद यहाँ पे choose payment option को आज जाएगा, कि किस method से आप इसे payment करना चाहते हैं, debit card, credit card, उसके बाद wallet, net banking, UPI payment, उसके बाद pay tm, बहुत सारा option है, जिस option से आप payment करना चाहते हैं, उससे आप payment कर सकते हैं, तो हम pay tm स या रखना है, तो download receipt पे click करेंगे, यह आपका receipt आजाएगा, इससे रख भी सकते हैं, उसके बाद अब check करेंगे, मंतरा में जो भी error आ रहा था, वो फिर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो उसको अब फिर से दुबारा अपने laptop में इसे plug-in करेंगे, यह पहले से लगा हुआ है, तो इसको हम remove करके फिर से add करते हैं, यहां पर देख सकते हैं, हम यहां पर device को attach कर दिये, उसके बाद यहां पर message आ गया है, कि you have successfully converted device into आधार registration device, यहां पर message आ चुका है, यहां कि जो हमारा पहले error आ रहा था, recharge करने के लिए, वो error खतम हो चुका है, क्योंकि हमने recharge पूर दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूज बताईएगा, और वीडियो अच्छी लगे तो like जरूज करिएगा